शादी में दहेज लेना कानूनन अपराध है, लेकिन पटना के रहने वाले एक लड़के को शादी के लिए पंद्रह लाख रुपए नहीं बल्कि पच्चीस लाख रुपए चाहिए। रिंग सेरेमनी के बाद जब ये बात लड़की को पता चली तो लड़की ने शादी से साफ इनकार कर दिया और पटना सिटी के एक थाने में रिपोर्ट भी लिखवाई। फिलहाल जो पुलिस है वो जांच में जुटी हुई है। पूरा मामला समझाते हैं आप। पटना सिटी के रहने वाले एक परिवार, जो लड़का का परिवार है, और झारखंड की राजधानी रांची की रहने वाली एक लड़की के परिवार, दोनों के बीच में शादी को लेकर बात तय हुई। शादी जो है पंद्रह लाख रुपए में तय हुई थी। जब रिंग सेरेमनी हुई तो उसके बाद लड़के ने 10 लाख रुपए और डिमांड कर दिया, यानी कि लड़के को 10 लाख रुपए और चाहिए थे, 15 लाख नहीं 25 लाख रुपए चाहिए थे। ये बात जब लड़की को पता चली तो लड़की ने शादी से साफ इनकार करते हुए पटना सिटी के एक पुलिस चौकी पे जाकर केस भी दर्ज करवाई है। शादी से साफ इनकार करते हुए होने वाली दुल्हन ने पूरे परिवार के सामने दहेज का विरोध किया। उसने ऐसे लड़के से शादी करने से ही इनकार कर दिया जो पैसों का लालची हो। लड़की का कहना है कि आज इन लोगों ने 10 लाख की एक्स्ट्रा डिमांड की है, कल और मांगेंगे। मेरे परिवार से पैसे मांगने वाला मुझे खुश कैसे रखेगा? ये हर बात के लिए मेरे परिवार पर ही डिपेंड हो जाएगा। ऐसे लालची लोगों को सजा होनी चाहिए। हालांकि इसके बाद दोनों परिवार के बीच मान मनोबल की बात शुरू हुई। लाख प्रयास के बावजूद भी लड़की शादी के लिए नहीं मानी। आपको बता दें कि जून महीने में शादी होने वाली थी। पिछले दिनों ही पटना के एक निजी होटल में रिंग सेरेमनी का कार्यक्रम हुआ था और उसके बाद जब एक्स्ट्रा पैसों की डिमांड हुई तो लड़की ने शादी से साफ इनकार करते हुए बाकी लड़कियों के लिए एक मिसाल कायम की है। साथ ही उन तमाम लड़कों के लिए भी या उन तमाम लड़के वालों के लिए भी एक सबक पेश की है जो शादी के लिए दहेज की मांग करते हैं। पटना से News18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।